नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको colimex drops के बारे में जानकारी देंगे, जो कि छोटे बच्चों के लिए होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे कि colimex drops का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी market price, content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको colimex drops के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, colimex drops इसके मार्केट प्राइस के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चौवालीस रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और फ्रेंड्स ये 10 एम एल की पैकिंग में आता है। इसको वायरलेस कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है। और फ्रेंड्स, colimex drops आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। बहुत ही मशहूर दवा है और डॉक्टर्स इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें dicyclomine hydrochloride और simethicone होता है। फ्रेंड्स, इसके प्रत्येक एमएल में dicyclomine hydrochloride जो कि 10 एम जी में होता है और simethicone जो कि 40 एम जी में होता है। तो फ्रेंड्स, यह छोटे बच्चों के लिए दवा है जो कि छः मंथ से लेकर दो साल तक होते हैं। इसके यूजेज की बात करें तो यह एक एंटी स्पास्मोडिक और एंटी फ्लैटुलेंट दवा है। इसका इस्तेमाल बच्चों के पेट दर्द को ठीक करने के लिए और पेट में बनी गैस को ठीक करने के लिए किया जाता है। अगर बच्चे को पेट में दर्द हो रहा हो, गैस की समस्या हो, पेट में मरोड़ हो, तो इन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और बहुत ही बेहतर रिजल्ट है colimex drops का, बहुत ही जल्द आराम मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इसके डोजेज के बारे में। तो यह छः महीने से लेकर दो साल तक के बच्चों के लिए होता है। अगर बच्चा छः महीने से लेकर एक साल तक है तो उसको पॉइंट फाइव एम एल दे सकते हैं और बच्चा अगर एक साल से ऊपर दो साल के बीच में है तो उसको एक एम एल दे सकते हैं। इसको दिन में तीन से चार बार दे सकते हैं, जब आवश्यकता हो तभी इसका इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें और डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले लें तभी इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। तो डॉक्टर साहब को जितने दिन कहें और जितनी मात्रा में कहें उस हिसाब से इसका इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो colimex drops के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, चक्कर आना, घबराहट होना, नींद आना और आलस आना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी बच्चों को नहीं होते हैं। अगर इस ड्रॉप को देने के बाद ये सब समस्याएं होती हैं या इसके अलावा भी कोई समस्या होता है तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी colimex drops के बारे में। आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।